Hello friends, good morning and welcome to my channel. अभी हम देखेंगे कि मार्केट में अभी आज के कैसे ट्रेडिंग चल रही है, क्योंकि अभी मार्केट लाइव हो चुका है। लाइव में कहाँ सपोर्ट बनता हुआ दिख रहा है, कहाँ पे रेजिस्टेंस बनता हुआ दिख रहा है, उसको हम वन बाय वन करके देखेंगे। तो इससे पहले अभी तक आपने मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब नहीं किया तो लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, साथ में बेल आइकन दबाना मत भूलिए, जिससे आपको सबसे पहले नोटिफिकेशन मिल सके। प्लेलिस्ट में जाके आप उस लर्निंग के कंटेंट वहाँ जाके देख सकते हैं, लर्न कर सकते हैं। प्लेलिस्ट में जाने के बाद आप मुझे telegram में भी फॉलो कर सकते हैं, इसका लिंक मैंने ऑलरेडी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है। यहाँ से मैं अपने व्यूज़ पोस्ट करता रहता हूँ। अभी जैसा कि हम आज की ओपनिंग की बात कर लेते हैं, कल जो हमने एनालिसिस किया था, ये जो कैंडल बनी थी तो हम लाइव एनालिसिस कर रहे थे। उसके बाद में जो कैंडल बनती है, बड़ी बड़ी कैंडल बनती हैं, और ओवरऑल जो रेंज है 66,600 से लेकर 66,000 दोनों के बीच में बनती है। अभी भी मार्केट के लिए ये दोनों रेंज इंपॉर्टेंट बने हुए हैं फ्रेंड्स, आपको यहाँ ध्यान देना होगा। इसी रेंज में मार्केट अभी ट्रेवल करने वाला है। आज भी नीचे 66,000 को इतनी आसानी से ब्रेक नहीं करेगा। यहाँ 2-3 बार आ चुका है, आप देखेंगे 1 2 थर्ड टाइम आ रहा है। अब फोर टाइम भी आने की अगर कोशिश करता है, क्योंकि गैप डाउन ओपनिंग हुई है, गैप डाउन होने के बाद थोड़ा सा यहाँ पे स्टे कर रहा है, लेकिन मार्केट में अभी पॉजिटिव सेंटीमेंट्स नहीं बन रहे हैं। इस बेस से आप ध्यान करके ही ट्रेडिंग करिएगा, क्योंकि अगर आप पॉजिटिव बाइंग साइड अपॉर्चुनिटी देखते हैं तो 100-200 पॉइंट जैसे आपको target मिले तुरंत वहाँ से एग्जिट हो जाइए। सपोर्ट रेजिस्टेंस को बहुत इंपॉर्टेंट तरीके से फॉलो करता है। अगर आप देखेंगे 66,000 पे आता है, उसके बाद 500-600 पॉइंट ऊपर चला जाता है, फिर दोबारा डाउन साइड जाता है। तो ये कंटिन्यू इसमें चल रहा है। इसी बेस से हमें ट्रेडिंग में अपने आप को प्लान करना होता है कि जिससे हमें लॉसेस ना हो और हम जो भी हमारे पास अमाउंट है उसको प्रोटेक्ट करें, क्योंकि ऐसे मार्केट में हमें सिर्फ सेफ साइड प्ले करना होता है। मार्केट फिर आपको टाइम देने वाला है। अब 4 आवर में आप देखते हैं कंटिन्यू लोअर लो का फॉर्मेशन कर रहा है। कोई भी कैंडल अगर आप देखते हैं, आप इवन ऊपर से ही देख लीजिए, यहाँ से 10 से लेके 10 से लेके कंटिन्यू मार्केट लोअर लो का फॉर्मेशन। ये कैंडल यहाँ है, उससे नीचे कैंडल, उससे नीचे कैंडल, उससे नीचे कैंडल, और फिर फाइनली गैप डाउन। तो यहाँ देखिए 67,200 से मार्केट कंटिन्यू 66,000, मतलब 1200-1300 पॉइंट तो ऐसे ही डाउन आ चुका है। आपको सिर्फ ट्रेंड को फॉलो करना है, क्योंकि इसमें टाइम डीके नहीं होता, इस वजह से आपको फॉलो करेंगे तो अच्छा रहेगा। इस वीक में हम इसमें ट्रेड करेंगे, नेक्स्ट वीक में हम नेक्स्ट कॉन्ट्रैक्ट में ट्रेड करेंगे, नहीं तो इसका थोड़ा सा साइज बड़े हो जाते हैं। अभी इसका जो हम बाइंग अमाउंट है लगभग 8,000 समथिंग रुपीज़ का है, जो कि हम 1 kg lot में ट्रेड करते हैं silvermicro को। यही अगर आप सिल्वर मिनी में जाते हैं तो वहाँ पे 5 kg का लॉट साइज होगा, उससे 5 से मल्टीपल करना होगा, 40-42 हज़ार का लॉट साइज आपका हो जाता है। तो फ्रेंड्स ये ऐसी चीज़ों के लिए आपको मेरे चैनल को एक बार फॉलो करना पड़ेगा, लाइक करना पड़ेगा, सब्सक्राइब करना पड़ेगा। और साथ में अगर हम डेली टाइम फ्रेम में भी देखते हैं तो डेली टाइम फ्रेम में मार्केट को अगर आप देखना चाह रहे हैं तो गैप डाउन कर रहा है मार्केट। कल का अगर एक दिन का ये सिनेरियो छोड़ दें, जो इतनी बड़ी कैंडल बनाया है इसने, हाई और लो मोमेंटम को छोड़ देते हैं, तो ओवरऑल देखिए लगातार गैप डाउन कर रहा है, 9, 10, 11 ये कंटिन्यू। अब उसके बाद में 66,000 इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रहा है। अगर इससे भी नीचे निकलता है तो मार्केट के लिए बड़े मूव डाउन साइड के लिए भी रेडी हो जाएंगे 66 के नीचे। तो आप यहाँ पे अपने आप को बहुत ही संभाल के ट्रेडिंग करिएगा, क्योंकि अगर आप अगेंस्ट ट्रेड कर रहे हैं तो आपको डेफिनेटली लॉस होने के चांसेस हैं। मार्केट हमेशा आपको मौका देता है कि आप वहाँ से निकल जाइए, उसके बाद ही मार्केट में रैली अपसाइड या डाउन साइड जाती है। जो लोग इसमें अपने गट फीलिंग पे ट्रेड करते हैं उनको थोड़ा सा प्रॉब्लम हो जाती है। तो फ्रेंड्स, आपको गट फीलिंग पे नहीं, सपोर्ट रेजिस्टेंस की फीलिंग पे ट्रेडिंग करना है, जिससे आपकी प्राइस एक्शन भी बनती रहे। अभी भी मार्केट एक रेंज में है, रेंज के हिसाब से आपको ट्रेडिंग करना है और उस हिसाब से आपको देखते रहना है किस तरह से इसमें सेटअप बनता हुआ बन रहा है। Thank you friends, please like करिए, कमेंट करिए, सब्सक्राइब करिए मेरे चैनल को।